Hello friends, welcome to saleem ki gali. और आज दोस्तों ये वीडियो भी एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और उनका कमेंट ये है कि ड्राइवर साइड के सीट वाला जो फ्रंट स्पीकर होता है उसको कैसे चेंज करे खुद से। और दोस्तों जो दूसरा कमेंट है वो भी इन्हीं का ही है और इस कमेंट में ये कह रहे हैं कि आप सबकी वीडियो बना रहे हो, मेरी वीडियो कब बनाओगे जो ड्राइवर साइड की सीट वाला फ्रंट स्पीकर है उसके ऊपर। तो दोस्तों इस बात के ऊपर मैं यही कहना चाहता हूँ कि मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते हैं और मैं सभी के उसी टाइम जो है स्क्रीनशॉट लेकर रख लेता हूँ और उन पर काम करता रहता हूं। तो आप इस चीज से बेफिक्र रहिए कि आपकी वीडियो मैं नहीं बनाऊंगा, वीडियो सबके कमेंट पे बनेगी, बस ये है कि थोड़ा टाइम लग सकता है वीडियो आने में। तो दोस्तों आज ये वीडियो फ्रंट स्पीकर चेंज कैसे करें इसी टॉपिक पर है।
तो दोस्तों यहाँ पर होता है हमारा गाड़ी का फ्रंट स्पीकर और इसको खोलने के लिए यहाँ नीचे से हमें इसको खोलना पड़ेगा। और मैंने नीचे फ्लैश जलाकर रख दिया मोबाइल की ताकि अंदर थोड़ी रोशनी हो सके, क्योंकि वहाँ पर थोड़ा अंधेरा होता है। और इसको खोलने के लिए हमें कैसे जाना है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो हमारा स्पीकर कुछ इस तरीके से यहाँ पर अंदर लगा होता है। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। आप यहाँ देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा वायरिंग है, तो इस वायरिंग को देखकर आप घबराइए मत, क्योंकि ये अभी इसमें देखने में ही ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा वायर है यहाँ पर। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर हमारा स्पीकर ये कुछ इस तरीके से लगा होता है और इसको खोलने के लिए यहाँ पर इसमें दो स्क्रू दिए गए हैं, तो वो हमें खोलने होंगे। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि मेरा यहाँ पर कैमरा रखने का जो है मुझे स्पेस नहीं मिल पा रहा है, तो इस वजह से मैं आपको क्लियर नहीं दिखा पा रहा हूँ। तो लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि ये आपको अच्छे से यहाँ पर दिख जाए। तो दोस्तों देख सकते हो ये स्क्रू आपको दिख रहा होगा जहाँ पर मैं आपको उंगली लगा के दिखा रहा हूँ। एक स्क्रू हमारा इधर होता है ये वाला, और एक स्क्रू हमारा इसकी अपोजिट साइड होता है दूसरी साइड, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ यहाँ पर लगा होगा थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ पर मेरा कैमरा पूरा सही से नहीं जा पा रहा है अंदर, क्योंकि बहुत ज़्यादा वायर है, तो इस वजह से आप यहाँ पर देख सकते हो वो दूसरा स्क्रू भी हमें दिख गया है। तो अब इन दोनों स्क्रू को हमें खोलना है। तो इसे खोलने का तरीका मैं बता देता हूँ। तो आपको इसमें जो है एक स्क्रू ड्राइवर लेकर कुछ इस तरीके से आपको गाड़ी के अंदर लेटना होगा, क्योंकि ऐसे लेटने से जो है आपको स्पीकर और स्पीकर के जो स्क्रू है वो साफ दिखाई देंगे और उसको आप आसानी से खोल पाएंगे। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हो मैं अब अपना स्क्रू खोल रहा हूँ। तो मैं अब आपको अंदर से दिखा देता हूँ कि कैसे खुल रहा है हमारा स्क्रू। तो दोस्तों अंदर से ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा वायर होने के कारण इतना क्लियर नहीं दिख पा रहा होगा, लेकिन आप इसे देखकर समझ सकते हो कि कैसे मैं स्क्रू इसका खोल रहा हूँ। तो ये हमारा पहला स्क्रू है, तो पहले मैं इसे खोल लेता हूँ। इसके बाद मैं आपको दूसरा स्क्रू खोल के दिखाऊंगा। तब तक मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मैं कार से रिलेटेड वीडियो हर हफ्ते डालता रहता हूं। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों अब आ जाते हैं हम अपने वापस काम के ऊपर। तो मैं जल्दी से ये वाला स्क्रू खोल लेता हूँ। और दोस्तों हमारा पहला स्क्रू जो था स्पीकर का वो तो खुल चुका है। अब मैं आपको दूसरा स्क्रू भी खोल कर दिखा देता हूँ। और दोस्तों एक बात और मैं आपसे बता दूँ, यहाँ पर इस स्पीकर को खोलना इतना मुश्किल नहीं है जितना मुश्किल के इसको रिकॉर्ड करना मुझे हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर स्पेस बहुत कम है तो कैमरा भी वहाँ तक नहीं पहुँच पा रहा है जो मैं अच्छे से इसको रिकॉर्ड कर पाऊँ। और दूसरी बात, यहाँ पर जो है अंधेरा भी बहुत ज़्यादा है तो फ्लैश लाइट भी उतनी काम नहीं कर रही है। तो दोस्तों बस सिर्फ आप इसको माइंड मत लेना और बस सिर्फ समझना कि मैं कैसे आपको ये स्पीकर खोल कर दिखा रहा हूँ, जिससे कि आप भी उस तरीके से अपना स्पीकर खोल सको। तो दोस्तों दूसरा स्क्रू खोलने के बाद सिंपली स्पीकर को नीचे के साइड खींच लेना है और ये हमारा स्पीकर जो है बाहर निकल आएगा। तो मैं आपको बाहर से भी दिखा देता हूँ। ये देखो दोस्तों, हमारा जो फ्रंट साइड का स्पीकर था वो बाहर निकल आया है। तो ये तो मेरा स्पीकर बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में है, तो मैं इसको चेंज नहीं करूँगा और मैं आपको इसको चेंज करना बता देता हूँ। तो इसके वायर जो है हमारे कैसे लगे होते हैं कहाँ पर, तो वो कैसे रिमूव करने हैं। तो दो वायर इसमें लगे होते हैं, इनको सिंपली ऐसे अनप्लग कर देना है यहाँ से, और जो आपका नया वाला स्पीकर होगा तो आप उसको जो है यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं। तो अब सिंपली जो है मैं इसको जो है वापस लगा देता हूँ। तो स्पीकर को वापस लगाने के लिए इसके दोनों वायर मैं यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ पहले एक एक करके। तो एक वायर तो मेरा कनेक्ट हो चुका है और अब मैं ये दूसरा वाला वायर भी इसमें कनेक्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों ये तो हमारा स्पीकर यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है और सिंपली स्पीकर को वापस वहीं पर लगा देना है जहाँ से हमने स्पीकर को निकाला था। तो इसको लगाने के लिए वापस जो है आपको गाड़ी में वैसे ही लेटना पड़ेगा जैसे कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में दिखाया था लेटकर। तो कुछ इस तरीके से आपको लेट जाना है और जो स्पीकर के दोनों स्क्रू है उनको एक एक करके यहाँ पर वापस से लगा देना है दोनों स्क्रू को। और हमारा स्पीकर जो है अब लग चुका है दोस्तों, और मैं अब आपको इसकी टेस्टिंग करके दिखा देता हूँ। तो उसके लिए मैं पहले कर लेता हूँ गाड़ी के इग्निशन को ऑन, और दोस्तों ये दिखा देता हूँ अपना म्यूजिक सिस्टम। और ये मेरा स्टीरियो लगा हुआ है सिंगल डिन का, और इसमें मैंने ब्लूटूथ को कनेक्ट कर लिया है। ये आप देख सकते हो यहाँ पर ब्लूटूथ का साइन आ रहा होगा। और ये मैंने एनसीएस का म्यूजिक यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है और अब मैं आपको इसकी साउंड दिखा देता हूँ।
तो दोस्तों आप भी अपनी गाड़ी का फ्रंट स्पीकर कुछ इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।